हरसिंगार बहुत ही खूबसूरत फूलों का पौधा है। इसके फूलों की फ्रेगरेंस बहुत ही अच्छी होती है। ये अक्टूबर से नवंबर तक फ्लावरिंग करता है अगर ये पोट में लगा है, और अगर ये लगा है ज़मीन में तो ये साल में चार बार फ्लावरिंग करता है। तो इसे हर वीक आप फर्टिलाइज़र डालें, क्योंकि अब इसकी जो फ्लावरिंग करने का टाइम आने वाला है। इसे कम से कम आठ इंच का पोट दें अगर आपका पौधा छोटा है, और अगर आपका पौधा बड़ा है तो आप इसे चौदह से बीस इंच के पोट में लगाएं। तो अगर आपके पास अभी ये पौधा नहीं है तो आप अब इसे नर्सरी से ला सकते हो। अब ये अच्छा सीजन है इस पौधे की बढ़त का। तो इसको फ्रेंड्स आपने घना बनाने के लिए ऊपर से पिंच करते रहें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूं आपकी गार्डनर दोस्त Snehlata. Gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए इसका सॉइल मिक्सचर और अच्छी वेल डन सॉइल मिक्सचर लगाकर उसमें इसे रखें। तो इसे अभी तेज़ धूप में आप ना रखें, क्योंकि इसकी लीव्स की जो टिप्स हैं वो जल जाती हैं। इसे आप सेमी शेड में रखें। जब इसकी कलियां स्टार्ट हो जाएंगी तब इसे आप फुल सनलाइट में शिफ्ट कर दें, या इसको अब मॉर्निंग की सनलाइट आती हो वहाँ पर लेस करें जहाँ। तो फ्रेंड्स, इसकी अगर आप कटिंग लगाओ तो 50% आप इसमें रिवर सैंड और 50% वर्मी कंपोस्ट ले लें, या रिवर सैंड की जगह पे आप कंपोस्ट भी ले सकते हो, कोकोपीट भी ले सकते हो। तो इस मिट्टी में इसकी जड़ों का विकास जो है जल्दी होता है और पौधा जो है हेल्दी रहता है। तब अब इसकी कलियां आने वाली हैं, तो इसमें हम हम डालेंगे कुछ खाना पानी, ताकि हमारे पौधे की गलियां कलियां जो हेल्दी वेल्दी निकलें और पौधे की जो कलियां। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे पौधे की मिट्टी कितनी सॉफ्ट है। खाद डालने से पहले अच्छी तरह से गुड़ाई कर लें, और जो मैं खाद बताने वाली हूँ उसी खाद से इसमें कलियाँ बनने वाली हैं। तो बहुत जल्दी कलियाँ बन जाएंगी। जब भी फ्रेंड्स इसकी मिट्टी बनाएं, आप वेल ड्रेन सॉइल मिक्सचर बनाएं, जिसमें one third garden soil, one third river sand और वन थर्ड आप वर्मी कंपोस्ट या कोई भी कंपोस्ट ले सकते हो। तो इस मिक्सचर में अगर आप पौधे को लगाते हो तो बहुत ही अच्छा चलता है और बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है। तो अब मैं बात करती हूँ इसकी फर्टिलाइज़र के, जो इसमें बहुत ज़रूरी है अभी डालना, उसी से इसमें कलियाँ बनेगी और फूल आएंगे। तो फ्रेंड्स, एक चम्मच आपने ये स्टोन डस्ट का डालना है। इससे इस पौधे को कैल्शियम मिल जाती है और इस कैल्शियम की वजह से ही ये कलियां निकालेगा और फूल निकालेगा। ये खाद आप ज़रूर पौधे में ऐड करें। इसके बिना हरसिंगार का पौधा फूल नहीं देता, क्योंकि ये बहुत भारी क्वांटिटी में हमें फूल देता है, तो इसे अच्छी खाद पानी चाहिए। तो इसमें आप स्टोन डस्ट का एक चम्मच ज़रूर डालें। अगर आपका पौधा ट्री के लुक में है तो आप ये दो चम्मच भी डाल। मेरे पौधे ने ट्री का लुक धारण कर लिया है, तो इसलिए मैं इसमें दो मुट्ठी खाद डाल रही हूँ। तो एक मुट्ठी आप डालें ये नीले रंग का सीविड फर्टिलाइज़र। इस फर्टिलाइज़र से इसकी रूट्स में एयरेशन अच्छा होता है। और एक चम्मच मैं डालूंगी ये नीम की खली। इससे इसकी रूट्स में किसी भी तरह का कोई कीड़ा नहीं लगेगा और ना ही इस पर मिलीबग का कोई अटैक होगा। इसकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। और जो ये सीविड फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स, इससे इसकी रूट्स में एयरेशन अच्छा होगा और रूट्स जो है तेज़ी से ग्रो करने लगेंगी और ये पौधा जो है नई नई स्टेम्स निकालने लगेगा। तो आप भी इस तरह से पौधे में अपने में, और अगर आपके पौधे पर मिलीबग कहीं भी दिखाई दे, ध्यान रखें पत्तियों को उल्ट पलट कर देखते रहें, तो कॉटन बॉल को गीला करके हटाते रहें। अगर बहुत ज़्यादा लग जाए तो उस हिस्से को काट दें और नीम ऑयल का स्प्रे करें। एक चम्मच आप उसमें शावर में नीम ऑयल का डालेंगे, एक चम्मच आप शैम्पू का डालें और एक चम्मच आपने कोई भी किचन में से ऑयल का डाल लें। तो इस स्प्रेयर को एक लीटर पानी में, इस मिक्सचर को एक लीटर पानी में मिक्स करके तो आप स्प्रे करें पौधे पर। यूजफुल लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट करें। अभी तक मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you for watching.